कमबोडिया जीडिपी 29.96 बिलिन यूएस डॉलर बहामास जीडिपी 13 बिलिन यूएस डॉलर नामीबिया जीडिपी 12.61 बिलिन यूएस डॉलर और ऐसी ही 20 और कंट्रीज जिनमें नेपाल, अफगानिस्तान और जिम्बाबे जैसे कई देशों के नाम शामिल है जिनकी अगर इनसान की परसनल नेटवर्ट के साथ, थोड़ा जीव नहीं लगता, एक अकेला इनसान और इतने सारे देशों की जीडिपी फिर भी कम, और ऐसा भी नहीं है कि ये किसी दूसरी दूनिया की बाते हों, ना ही कोई एलिन पावर है जो सिर्फ इलोन मस्क को ही पता थी, ये त सोचते हैं कि इस बार तो मैं पक्का पैसे सेफ करूँगा, लेकिन मन्थ एंड पे फिर से वही कहानी, क्रेडिट कार्ट की EMI, बिजली का बिल, घर का रेंट, ये सब खर्चों में ही जिंदगी उलच के रह चुकी है, खाप तो बड़े थे, कि एक दिन मेरा भी एक बड़ फिर अब आप खुद को कोशते हो, अपनी खराब किसमत को कोशते हो, उन लोगों को जिनोंने लाइफ में कुछ कर दिखाया है, उनको देख के ये कहते हो, कि यार इनकी तो किसमत बहुत अच्छी थी, ये तो सिल्वर स्पून लेके पैदा हुए थे, ये तो खांदाली र आप अंदर से confident महसूस करोगे, कुछ कर दिखाने की आग जो आपके अंदर बुच चुकी है, वो फिर से जलूठेगी, और आपकी हालत चाहे कितनी भी खराब क्यों न हो चुकी हो, आप उस हालत से बाहर निकलने का हर सफल प्रयास करना चाहोगे, तो दोस्तों, शुरू क अच्चे भी easily समझ पाएं, दोस्तों, आज की इस खास वीडियो में मैं दो famous stories आपके साथ share करूँगा, जो की बहुत ही inspiring है, और इनमें बहुत सारी learnings छिपी हुई है, इसलिए ध्यान से सुनते रहिए, नमबर वन, Parable of the Pipeline, एक इटेलिन विलेज में दो cousins रहते थे, पाब उस गाओं में पानी की बहुत किलत थी, लोगों को एक बकेट पानी भरने के लिए मीलो दूर रीवर तक जाना पड़ता था, हाथों से बारी बकेट को उठाके लोग अपने घरों तक लाते थे, लोग इस समस्या से बहुत परेशान थे, उस गाओं के सभी लोग काफी अम लगे, जी सर, हम ये काम बहुत अच्छे से कर सकते हैं, ठीक है, तुमें एक बकेट के बदले वन सेंट दिया जाएगा, मुखिया ने कहा, पाबलो और ब्रुनो नोकरी पाके बहुत खुश हुए, दोनों तुरंत काम पर लग गए, पहले ही दिन दोनों ने 10-10 बाल्टिय पाबलो को लगा कि ऐसा हमेशा के लिए तो नहीं चल सकता, इसलिए वो एक डिफरेंट प्लैन के साथ आया और ब्रुनो से कहने लगा, देखो ब्रुनो, ऐसे रोज-रोज बकेट्स रीवर से भरके गाउं तक ले जाना मुझे नहीं लगता सही है, हम दिन में जादा से जा पैसे कमा सकते हैं, इस पे ब्रुनो कहने लगा, लगता है पाबलो तुम पागल होगे हो, पाइपलाइन बिचाने में तो सालों लग जाएंगे, तब तक हमारा काम कोन करेगा, घर में पैसे कहां से आएंगे, मुझे तो कोई जुरूरत नहीं लगती पाइपलाइन की, मैं दिन रात मेहनत करके पाइपलाइन बिचाने लगा, पाइपलाइन बिचाने का काम बिल्कुल भी आसान नहीं था, उसे तीन-चार फीड गहरी जमीन खोदनी पड़ती थी, और कई मील लंबी पाइपलाइन भी बिचानी थी, जिसके लिए जो मेहनत लगती थी, वो बकेट के काम से काफी पैसा कमाया, उसने एक बड़ा घर खरीदा और शादी भी कर ली, बुरुनो की सब बहुत तारीफ किया करते, उसे लोग मिस्टर बुरुनो के नाम से बुकारने लगे, दूसरी तरफ पाबलो का सभी मुजाक उडाते, उस पे हसते ये कहके कि देखो आया प पाइपलाइन बिचाने में देता, अब उसे और कम समय लगने लगा और उसने अगले आधे साल मेहीं, यानि छे महीने में ही बाकी की पाइपलाइन बिचा ली, उसने पाइप के सिरे पे नल लगाया और वहाँ एक आदमी को देख रेक के लिए खड़ा कर दिया, जिसे भी पाइपलाइन की बज़ा से दोबारा भी रोजगार हो गया, क्योंकि अब लोगों के पास option था, कि वो जब चाहें जितना चाहें पाबलो की पाइपलाइन से पानी भर सकते थे, तो अब क्यों कोई बुकेट्स करीट था, और सालों तक बुकेट्स केरी करने की वज़ा से, बुरुनो की कमर में भी भ्यानक दर्द रहने लगा था, वो जुक के चलने लगा था, जैसे कोई बुड़ा इंसान हो, अब जरा रुकिए, और सोचिए कि आप इन दोनों में से किस की तरह हो, क्या आप एक बकेट कैरियर हो, या एक पाइपलाइन बिल्डर, क्या आपको ह तो हम एक बकेट कैरियर वाल्ड में रहते हैं, जहां हर रोज हाड़ वर्क करने वाले को ही सक्सेस्फुल माना जाता है, जबकि स्मार्ट वर्क पे बहुत कम फोकेस लोग करते हैं, और जो लोग स्मार्ट वर्क करने की कोशिश करते हैं, उन्हें दीमोरलाइस किया जाता ह उन्हें ताने मारे जाते हैं कि तुम कन्वेंशनल तरीके से बाहर निकल के पैसा नहीं कमा सकते, जबकि दोस्तों वेल्थ रूल्स फोलो करने वाले नहीं, बलकि रूल्स ब्रेक करने वाले बनाते हैं, वेल्थ वो है जो दूसरों को दिखाई नहीं देती, जबकि अमीरी का शोर सब तरफ सुनाई देता है अमीर दिखने के लिए क्या करना है बस अपनी income को spend करते जाओ आप अमीर दिखते जाओगे लेकिन अगर financially free होके अपनी life को spend करना जाते हो तो आपको पैसे save और invest करने होंगे ताकि आपके पैसे compound होते रहें और पैसों से पैसे बनते रहें तो अब अगर आपने मन बनाया है इन्वेस्ट करने का तो अभी description को चेक करिए वहाँ आपको free DMAT account opening के links मिलेंगे जल्दी से एक DMAT account open करिए और start करिए अपनी investment journey को आज ही एक समय की बात है एक गाउं में एक šilp kार हुआ करता था दूर दूर से लोग उसकी मोर्तियां खरीत ने आते थे मूर्तियों को बहुत पसंद करते थे शilp kार भी बहुत खुश था अपने काम से वो लगातार मोर्तियों के नए-नए डिजैन बनाता रहता और जब भी कोई नया डिजाइन बनाता तो वो सबसे पहले अपने पिता जी को दिखाता उसके पिता हमेशा उसकी मूर्ती से कोई न कोई गल्दी निकाल देते और कहते की बेटा इसे दुबारा बनाओ और इस बार पहले से बहतर बनाना और ऐसे वो शिल्पकार मूर् लोग उसका आदर करने लगे उसे कई पुरुसकारों से भी सम्मानित किया गया और ये सब के कारण उसे ये महसूस होने लगा कि वो आप परफेक्ट बन चुका है इसलिए अब उसने अपने पिता के क्रिटिसिजम को गलत साइड लेना चालू कर दिया उसे लगने लगा कि उ ऐसी तुम्हारी मरजी और उन्होंने काम पर आना बंद कर दिया कुछ महीने तो अच्छे चलते रहे लेकिन धीरे धीरे शिल्पकार की मूर्तियों की सेल नीचे गिरने लगी और फिर कुछ सालों बाद उसकी मूर्तियों के बस किने चुने ही ख्रीददार रह गे और उसक की मूर्तियों को इजिली रेप्लिकेट कर लिया और सस्ते दावों पे बेच के सारा क्राउड अपनी तरफ कर लिया इसलिए दोस्तों स्टोरी का टाइटल है गुड इस दा एनिमी ऑफ ग्रेट जब आप गुड में सैटिस्वाई हो जाते हो तो आप ग्रेट कभी नहीं ब बेहतर करना होगा आपको किसी और से कंपीट नहीं करना है बलकि खुद की ओल्ड वर्जन से कंपीट करो सिर्फ एक परसेंट डेली इंप्रूव्मेंट से आप साल में 365 परसेंट इंप्रूव हो सकते हो इसलिए फोकस उन बिकमिंग ग्रेट नोट उन बिकमिंग गुड द दोस्तों अगर आप अभी तक वीडियो को देख रहे हो तो वीडियो को लाइक करना लाजमी है और सो दोस्तों फ्री डीमेट अकॉंट ओपनिंग के लिंक्स डेस्क्रिप्शन में है डू चेक देम आउट